नमस्कार, welcome to insight study forum. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बेस्ट बुक्स फॉर CTET, यानी CTET के लिए कौन-कौन सी सबसे बेस्ट बुक्स हो सकती हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे, काफ़ी लोग परेशान रहते हैं और उनको अच्छी बुक्स नहीं मिल पाती हैं, या फिर वो कई सारे वीडियोस देखते हैं और उनको वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूज़न क्रिएट होता है। तो हम इस वीडियो में बात करेंगे सारी इंपॉर्टेंट बुक्स के बारे में, और मेरी कोशिश रहेगी कि मैं ज़्यादा बुक्स की बात ना करूँ, ठीक है। कोशिश करूँगा कि केवल एक या दो बुक्स से अगर काम चल जाए हमारा, बेहतर तरीके से हम स्कोर कर पाएँ तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ना कि बल्क में हम बुक्स को लेके आएँ और वो केवल रखी रह जाएँ, उनको हम पढ़ ना पाएँ, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, और ये वीडियो हिंदी मीडियम के लिए रहेगा, लेकिन जो बुक्स मैं रिकमेंड करने वाला हूँ वो हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में आपको अवेलेबल हो जाएंगी, ठीक है। यानी जो बुक्स की बात मैं करने वाला हूँ इस वीडियो में वो आपको इंग्लिश मीडियम में भी उपलब्ध हैं। तो अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तब भी आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगा, और आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम समझते हैं यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात, वो ये है कि बेस्ट स्ट्रेटजी फॉर CTET के नाम से एक वीडियो अपलोड किया गया था। अगर आपने वो नहीं देखा है तो सबसे पहले आप उसको देखिए, उसके बाद फिर आप इस वीडियो को देखिएगा। स्टार्ट करते हैं इसमें। अब सबसे पहले बात करते हैं कि जो CTET का सिलेबस दिया गया है पेपर वन के लिए, जो क्लासेस फर्स्ट से फिफ्थ तक के लिए होता है, और जो पेपर सेकेंड का सिलेबस दिया गया है जो क्लासेस सिक्स से लेकर के एट तक के लिए होता है। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, इस पूरे सब्जेक्ट को, जो सब्जेक्ट्स यहाँ पे मेंशन है, इसको आपके दिमाग में उसको उतारना है, सेव करना है, ठीक है। उसके बाद में फिर आपको कोई बुक में स्टडी करना है, क्योंकि जब तक आपको जो सिलेबस दिया गया है वो नहीं पता होगा तब आप वहाँ पे एक बेहतर तरीके से स्ट्रेटजी बना करके उसको स्टडी मटेरियल को यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं पेपर वन के लिए, और उस वीडियो में जो वीडियो बनाया गया था स्ट्रेटजी फॉर CTET के लिए, सब कुछ डिटेल में बात की गई है, ठीक है। तो यहाँ पे हम समझते हैं बेसिक सा ओवरव्यू, और फिर आएंगे हमारी बुक्स के ऊपर। तो सबसे पहले यहाँ पे जो विषय है वो है चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी, ठीक है। पेपर टू में भी वही सेम सब्जेक्ट है। तो यहाँ पे आप देखिए कि कौन-कौन से कॉमन सब्जेक्ट हैं जो पेपर वन पेपर टू के लिए होंगे। दूसरा है लैंग्वेज फर्स्ट, और लैंग्वेज फर्स्ट पेपर टू के लिए भी सेम है, और तीसरा है लैंग्वेज सेकेंड जो पेपर टू के लिए भी सेम है। तो यहाँ पे आपने देखे कि जो तीन सब्जेक्ट हैं कौन-कौन से, child development and pedagogy, language one, language two, ये दोनों के लिए सेम है, यानी ये कॉमन सब्जेक्ट हैं। तो कुछ ऐसे बुक्स आप पढ़ें जो पेपर फर्स्ट के लिए भी हो, पेपर सेकंड के लिए भी हो, अगर आप सेकंड देना चाहते हैं तो, ठीक है।
मतलब ऐसा ना हो कि पेपर सेकंड के लिए आप चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी की बुक्स अलग से लेके आएँ, फर्स्ट के लिए अलग से लेके, ऐसा नहीं करना आपको। आपको ऐसे बुक्स को प्रेफर करना है जो एक बुक है जो दोनों पेपर के लिए हेल्पफुल हो सकती है। और बाकी जो पेपर सेकंड में कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं जो आपको अलग से पढ़ने होंगे, वो यहाँ पे है मैथमेटिक्स एंड साइंस और सोशल स्टडीज़, सोशल साइंस। तो इनकी बुक्स भी मैं आपको लास्ट में रिकमेंड करूँगा। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि स्ट्रेटजी जो है वो क्या हो सकती है आपकी बुक्स को लेकर के। तो सबसे पहले जैसे कहते हैं ना कि बिना PREVIOUS YEAR QUESTIONS के, मतलब CTET या कोई भी परीक्षा हो उसकी तैयारी अधूरी है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देखेंगे कि आपको कौन-कौन से PREVIOUS YEAR QUESTION PAPER को, किस बुक को आपको प्रीफर करना है। यहाँ पे दो बुक्स हैं, दो बुक्स की बात मैं करूँगा, कौन-कौन सी बुक हैं। CTET ये अरिहंत की है और ये आर गुप्ता की है, ठीक है। यहाँ पे आपको मिलते हैं 2011 से 20 तक के सारे पेपर और यहाँ पे CTET और टेट के मिलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको CTET और स्टेट टेट के पेपर्स मिलते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूँगा अरिहंत की इस बुक को, ठीक है, क्योंकि ये बुक आपको लगभग सभी जगह उपलब्ध है ईजिली और आप यहाँ पे इस तरीके इस बुक को सही तरीके से स्टडी करके, क्योंकि आपको केवल पेपर सॉल्व करने हैं। एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, अगर आप प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर्स की कोई किताब लेते हैं जिसमें प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर्स हैं, वो आप ना लें, ठीक है, क्योंकि उससे क्या होगा, जिस तरीके से CTET में क्वेश्चंस आते हैं, ऑब्वियसली जो क्वेश्चंस सीबीएसई पूछता है, एनसीईआरटी डिज़ाइन करता है, वो क्वेश्चन जो आते हैं वो क्वेश्चन को कोई भी किताब वाला या कोई भी राइटर बिल्कुल वैसा स्टैंडर्ड कभी नहीं लेके आ सकता है, ठीक है। तो अगर आप CTET के जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, अगर आप उसको सॉल्व करेंगे तो आपके दिमाग में एक पैटर्न बनता चला जाएगा, क्योंकि वो स्टैंडर्ड आपके दिमाग में चला आ रहा है स्टार्टिंग से। तो आप जब पेपर देंगे CTET का एक्चुअल में, तब आपको दिक्कत बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि आप उस पैटर्न को फॉलो कर चुके हैं। तो इसीलिए मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग एटलीस्ट किसी भी प्रैक्टिस बुक को ना फॉलो करें, लेकिन आप जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस में उसको ज़रूर सॉल्व करें और उसको एनालाइज करें, ठीक है, कि वो क्वेश्चन जो है वो किस टॉपिक से पूछा गया है, ताकि आपकी बेहतर तरीके से स्ट्रेटजी बिल्ड हो पाए। उसके बाद फिर हम बात करते हैं बुक्स के बारे में। जो सबसे पहली हमारी बुक है इसके बाद में वो है चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी, यानी बाल विकास और शिक्षा शास्त्र या फिर शिक्षण शास्त्र, ठीक है। इसके लिए यहाँ पे तीन बुक्स हैं जो आप सामने स्क्रीन पर देख रहे हैं। इन ये तीनों बुक्स जो हैं वो बहुत ही अच्छी बुक्स हैं, तो जो आपको ईजिली मिल पाए तीनों बुक्स में से वो आप बुक लेकर के और अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम बात करने वाले लूसेंट के बारे में, ठीक है।
लूसेंट बुक आपको हर जगह मिल जाएगी और इसमें ब्रीफली बात की गई है, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को उठाया गया है इस किताब के अंदर। तो अगर आप लूसेंट से स्टडी करते हैं बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र को, तो आप सही तरीके से एकदम पॉइंट टू पॉइंट चीज़ों को पढ़ेंगे। उसके बाद नंबर टू पे दिशा पब्लिकेशन की है बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, पेपर वन टू के लिए है। और उसके बाद में एक है न्यू कैलाश पब्लिकेशन की बाल विकास एवं शिक्षा शिक्षण शास्त्र, ये भी एक अच्छी बुक है, ठीक है। तो आप तीनों में से किसी एक बुक को प्रीफर कर सकते हैं। बाकी हमारे चैनल पर आपको पेडागॉजी से लेकर के साइंस से लेकर के हर सब्जेक्ट की तैयारी कराई जाएगी, तो चिंता की बात बिल्कुल नहीं है। वहाँ से भी आप नोट्स ज़रूर बनाएं उन वीडियोज़ को देख करके, ठीक है। फिर हम बात करते हैं हिंदी की, क्योंकि भाषा की बात करेंगे तो भाषा में हिंदी भी है। अब हिंदी के लिए जैसा हम लोग जानते हैं कि टाटा मैग्रा हिल की जो बुक्स होती हैं वो बहुत ही बेस्ट क्वालिटी की बुक्स होती हैं मोस्टली। अब उनमें भी कुछ ऐसा हो सकता है कि एक दो बुक जो है वो अच्छी ज़्यादा ना हो, लेकिन कोशिश रहती है टाटा मैग्रा हिल की सारी बुक्स जो है मोस्टली अच्छी होती हैं। तो यहाँ पे हम बात करेंगे टाटा मैग्रा हिल की हिंदी के बारे में, और इसमें ये बुक जो है आपकी भाषा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसा हम जानते हैं कि अगर हिंदी की हम बात करें तो जो कंटेंट है, ठीक है, वहाँ से फिफ्टीन क्वेश्चंस आते हैं, और बाकी जो शिक्षण शास्त्र है, जो पेडागॉजी है, वहाँ से फिफ्टीन क्वेश्चंस आते हैं। तो अगर आप हिंदी की एन सी ई आर टी के स्टडी मटेरियल से आप हिंदी पढ़ सकते हैं, लेकिन शिक्षण शास्त्र आपको वहाँ नहीं मिलेगा, पेडागॉजी नहीं मिलेगी। तो इसीलिए वहाँ पे आपको पेडागॉजी के लिए, हिंदी की पेडागॉजी के लिए आपको इस बुक को फॉलो करना होगा। यहाँ पे आपको दोनों मिलने वाले हैं, कौन कौन से, एक तो हिंदी भाषा और शिक्षण शास्त्र हिंदी का मिलने वाला है, ठीक है। तो एक अच्छी किताब है ये, इसको आप फॉलो ज़रूर करें। उसके बाद बात करते हैं इंग्लिश की हम, कि इंग्लिश के लिए कौन सी बुक है। यहाँ पर भी हम बात करेंगे टाटा मैग्रा हिल की। ये एक अच्छी बुक है टाटा मैग्रा हिल की, ठीक है। यहाँ पे आपको इंग्लिश लैंग्वेज और इंग्लिश पेडागॉजी जो है वो पूरा कराया गया है और एक अच्छी किताब है। इसको ज्ञान सिंह ने लिखा है, ओम प्रकाश द्वारा इसको दिया गया है। तो ये एक अच्छी किताब है, इसको आप ज़रूर फॉलो करें। और एक चीज़ और, जितनी भी बुक्स यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, रिकमेंड आपको कर रहा हूँ, वो बुक्स स्पॉन्सर्ड नहीं है, ठीक है। यानी उसके लिए किसी भी प्रकार का स्पॉन्सरशिप नहीं मिला है, नहीं यूज़ किया गया है। ये केवल एक रिकमेंडेशन है मेरी, जो मुझे लगा कि ये अच्छी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं और इसको ज़रूर पढ़ना चाहिए, तो मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ, ठीक है, बिना किसी संकोच के, बिल्कुल भी कि कोई स्पॉन्सरशिप यहाँ पे नहीं दी गई है, ठीक है। तो आप ध्यान रहें, ये मेरी अपनी पर्सनल रिकमेंडेशन है। तो मैथमेटिक्स की हम बात करते हैं, गणित की बात करते हैं। अब क्योंकि गणित के अंदर केवल गणित नहीं होता है, अगर गणित केवल होता तो हम कोई भी आर एस अग्रवाल या फिर कोई भी एन सी ई आर टी की बुक से हम उसको पढ़ सकते थे, लेकिन यहाँ पे शिक्षण शास्त्र भी है गणित का, तो इसीलिए फिर आपको कोई बुक की आवश्यकता ज़रूर पड़ेगी। तो ये एक अच्छी बुक है, ठीक है, मैथमेटिक्स की। ये भी टाटा मैग्रा हिल पब्लिकेशन की बुक है और एक बहुत ही अच्छी बुक है, इसको आप पढ़ सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं।
फिर हम बात करेंगे ईवीएस की। अब ईवीएस जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई सारी बुक्स यहाँ पे मार्केट में अवेलेबल है, चाहे वो विले पब्लिकेशन हो या फिर कोई अदर पब्लिकेशन हो। लेकिन टाटा मैग्रा हेल्थ की जो बुक है वो भी अच्छी बुक है, तो आपको जो भी विले पब्लिकेशन की बुक आपको मिलती है तो उससे आप पढ़ सकते हैं, या फिर आप अगर टाटा मैग्रा हेल्थ की किताब से पढ़ना चाहते हैं तो आप इससे ज़रूर पढ़ सकते हैं। बाकी आपको ईवीएस का पूरा कंटेंट, पूरा स्टडी मटेरियल, चाहे वो ईवीएस का पेडागॉजी हो या फिर ईवीएस हो कंटेंट, जिसमें हम प्लांट्स एनिमल्स के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। और इतना डिटेल में पढ़ लेंगे कि अगर कोई क्वेश्चन वहाँ से आता है तो हंड्रेड परसेंट, मतलब नाइन्टी नाइन परसेंट तो आपको ज़रूर क्वेश्चन वहाँ से फंसेगा। तो इतना सब कुछ हम पढ़ने वाले हैं बहुत ही जल्दी, और तो इस बुक को आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है, ईवीएस के लिए। और उसके बाद में फिर हम बात करते हैं पेपर टू के लिए। अब पेपर टू में जैसा हमने देखा था कि कुछ सब्जेक्ट्स जो हैं वो आपको एक्स्ट्रा पढ़ने होते हैं, जैसे इसमें सोशल स्टडीज़ की बात करेंगे हम, जो जिसमें सामाजिक अध्ययन और शिक्षण शास्त्र की ये बुक है, ये काफ़ी अच्छी बुक है, इसको आप फॉलो कर सकते हैं सेकंड पेपर के लिए। और उसके अलावा जो साइंस की बुक है, ठीक है, साइंस की बुक है, यहाँ पे गलती से लिख गया है सोशल स्टडीज़ दो दो बार, तो ये यहाँ पे साइंस की बुक है, तो ये भी टाटा मैग्रा हेल्थ की बुक है, इसको आप फॉलो कर सकते हैं, विज्ञान एवं शिक्षण शास्त्र, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स थी, ज़्यादा बुक्स की बात मैंने नहीं करी है, केवल एक एक बात की है। और यहाँ पे जो सीडीपी है यानी चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी, यहाँ पे मैंने तीन बुक्स की बात करी है। तो आपको जो ईजिली अवेलेबल है आपके मार्केट में, आपके शॉप पे, तो वो आप जो है फाइंड कर सकते हैं। बाकी अगर लिंक इसकी मुझे मिलेगी तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक आपको दे दी जाएगी, ताकि आप अगर चाहें, कहीं भी हो आप चाहें तो अमेजन से आप उसको परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much, thank you, thanks a lot.